Hello everyone, welcome back to Soulful Homemaking. आज मैं आप लोग के लिए लाई हूँ अमेजिंग tips and tricks जिससे कि जो आपके घर के काम है वो बहुत ही इजीली हो जाएंगे। तो फिर चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट करें अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली टिप, अगर आप नॉर्थ में रहते हैं तो आपको पता है दही जमाना कितना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है सर्दियों में। उसके लिए बहुत ही सिंपल टिप मैं लेके आई हूँ। सबसे पहले आप जो है माइक्रोवेव सेफ कंटेनर ले लीजिए। जी हाँ, आपको जो कंटेनर लेना है वो माइक्रोवेव सेफ ही लेना है। उसके ऊपर दही का जामन इस तरीके से स्प्रेड करिए और जो दूध है उसको इसके अंदर पोर कर दीजिए। दूध जो है वो थोड़ा सा गर्म ज़्यादा होना चाहिए, गुनगुने से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म। फिर हम इस कंटेनर को उठा करके माइक्रोवेव में रख देंगे। लेकिन हम जानते हैं कि जो दूध है वो बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाता है और जो दही है वो नहीं जम पाता। इसके लिए दो चार घंटे के बाद आप माइक्रोवेव को एक मिनट के लिए ऑन कर दीजिए और जो दही का कंटेनर है उसको गर्म होने दीजिए। इससे क्या होगा, दूध वापस से गर्म हो जाएगा और कर्ड बहुत ही अच्छा सेट होएगा। टिप नंबर टू, हमारे घर के स्विच बोर्ड इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, उसको क्लीन करना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। मैं लाई हूँ बहुत ही सिंपल टिप। जी हाँ, बस जो हमारा नेल पेंट रिमूवर होता है उसको कॉटन पे थोड़ा सा इस तरीके से पोर करिए और हल्के हाथों से अपने स्विच बोर्ड के ऊपर जो है रब कर लीजिए। बिना किसी टाइम में आप देखेंगे जो आपका स्विच बोर्ड है ना वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। हम कई बार जो टिप्स होते हैं ना उनको खाली वीडियो पे देखते हैं और इम्प्लीमेंट नहीं करते। आप इन टिप्स को ज़रूर इम्प्लीमेंट करके देखिएगा और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको उनसे हेल्प हुई कि नहीं। ये देखिए, एक ही मिनट के अंदर जो मेरा स्विच बोर्ड है वो बिल्कुल नया जैसा चमक गया है और आपको मैं दिखाती हूँ इसमें से कितना ज़्यादा गंदा निकला है। ये देखिए, है ना कमाल का टिप। चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। सर्दियों में जब हम फ्रिज में दूध की थैली इस तरीके से रख देते हैं तो उसके आसपास जो उसका फैट होता है, जो मलाई होती है, वो बहुत ही ज़्यादा जम जाती है और जब हम पैकेट से दूध को निकालते हैं तो मलाई इस थैली में ही रह जाती है। तो थैली को ओपन करने से पहले आप अपने दोनों हाथों के बीच में थैली को इस तरीके से एक मिनट के लिए रब कर लीजिए। इससे क्या होगा, जितना भी फैट इसके ऊपर लगा हुआ है वो सब दूध में वापस आ जाएगा और आप जब दूध को पोर करेंगे कंटेनर के अंदर तो आपकी दूध की थैली जो है वो बिल्कुल क्लीन निकलेगी और मलाई जो है वो उसके अंदर बिल्कुल भी चिपकी हुई नहीं होगी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने यहाँ पे मिल्क को पोर कर लिया है। मैं आपको दिखाती हूँ जो इसका मिल्क का पैकेट है वो बिल्कुल क्लीन हो चुका है। इसके ऊपर मलाई जो है वो बिल्कुल चिपकी हुई नहीं है। बस सिंपल सी टिप और इजी काम। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। जब भी हम भगोने में दूध को बॉईल करते हैं तो भगोना जो होता है वो नीचे से जल जाता है, इसलिए बॉईल करने से पहले उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और फिर मिल्क को पोर करिए। जो आपका भगोना है वो बिल्कुल क्लीन रहेगा।
सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा हरी सब्जियाँ आती है और उनको धोना जो है वो बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है। आप हरी सब्जियों को भरे हुए कंटेनर के अंदर अच्छे से भिगो दीजिए, थोड़ा सा ऊपर नीचे करिए और फिर इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे जितनी भी मिट्टी है वो पानी में ऑलरेडी आ चुकी होगी और फिर जो है आप देखेंगे आपकी हरी पत्तियाँ ऑलमोस्ट क्लीन हो चुकी होंगी। इस प्रोसेस को आप एक बार और करिए और आपकी जितनी भी मिट्टी होगी हरी सब्जी में से वो निकल जाएगी। तो बस सब्जियों को आप पहले भिगो के रखिए और फिर इसको धोइए तो आपकी जो मेहनत है वो हाफ हो जाएगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। हम घर में दाल को कई बार बनाते हैं, लेकिन दाल को बनाने का जो सही तरीका होता है वो ये होता है, दाल को आप वॉश कर लीजिए और फिर अच्छे पानी में भिगो के रखिए। उसके बाद जब आप दाल को बनाएंगे तो इस पानी का यूज ज़रूर करिए। हमारे घर में इस तरीके की कांच की बॉटल्स होती हैं और उसके ऊपर जो ये रैपर्स लगे होते हैं इनको निकालना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। तो बस मैंने यहाँ पर लिया है मेरा हेयर ड्रायर और उसके बाद में जो हमारे लेबल्स हैं उसके ऊपर मैं इस हेयर ड्रायर को इस तरीके से ब्लो कर लूँगी। इससे क्या होता है, जो इसके अंदर की गम होती है, जो गोंद होती है, वो बहुत ही लूज हो जाती है और इसका जो पेपर है वो बहुत ईजीली पील हो जाता है। बस इसमें जो सबसे ज़्यादा मेहनत होती है वो कॉर्नर्स निकालने की होती है। एक बार अगर आप कॉर्नर को पील कर लेते हैं तो पूरा का पूरा लेबल जो है वो इस तरीके से निकल के बहुत ही इजीली आ जाता है। अगर आपको लगे कि लेबल कहीं पे वापस से अटक गया है तो आप हेयर ड्रायर वापस से उस जगह पे ब्लो कर लें और जो आपका लेबल है वो निकल के बहुत ही इजीली आ जाएगा। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चिपचिपापन रह जाता है तो आप जो अपने बर्तन मांजने वाला सोप होता है उससे हल्के हाथ से स्क्रब करेंगे तो ये जो बोतल है एकदम क्लीन हो जाएगी और आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर पैसे वेस्ट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। ये देखिए, मैंने इसको बहुत ही हल्के हाथ से क्लीन करा और जो हमारी कांच की बोतल है वो एकदम क्लीन हो गई है। बस अब नई कांच की बोतल खरीदने के लिए पैसे वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हमने कांच की बोतल तो क्लीन कर ली, लेकिन इसके जो लिड्स होते हैं वो इस तरीके से अलग-अलग कलर के होते हैं, इस पर अलग-अलग ब्रांड्स लिखी होती हैं। इनको जब आप शेल्फ में रखते हैं तो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। इसके लिए ना मेरे पास बहुत ही सिंपल टिप है। आप इस तरीके से जो पेपर बिछा लीजिए फ्लोर के ऊपर और अपने जो लिड्स हैं वो सब रख लो। उसके बाद मैंने ये पेंट लिया है, ये स्प्रे पेंट है, बहुत ही इजीली हर जगह मिल जाता है, सिर्फ वन ट्वेंटी रुपीज़ का है और बहुत ही ज़्यादा चलता है। बस इसको यूज़ करने से पहले इस तरीके से अच्छे से शेक कर लीजिए और इन लिड्स के ऊपर जो है स्प्रेड कर लीजिए। आप चाहें तो इसको हाथ में ग्लव्स पहन के भी कर सकते हैं। मैंने ग्लव्स नहीं पहने थे पर मुझे ग्लव्स पहनने चाहिए थे।
इसके बाद आप चाहें तो इसको इस तरीके से न्यूज़पेपर के ऊपर रख कर भी स्प्रे कर सकते हैं। बहुत ही इजी टू यूज़ है और जो इसका फाइनल प्रोडक्ट निकल के आता है वो बहुत ही अच्छा होता है। चलिए जो इसका फाइनल प्रोडक्ट निकला है मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें बहुत ही अच्छी फिनिश आती है, एकदम बाजार जैसे लिड्स लगते हैं। तो बस हमारी बोतल भी नहीं हो गई और लिड भी। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।